तो हेलो गाईज हरे कृष्णा सबको तो गाईज अपनी गाड़ी सफारी की बैटरी खतम हो गई है क्योंकि मेरे से यह लाइट खुली रह गई थी और अब इसकी बैटरी हो गई है खतम तो लेट सी टाटा वालों को फोन करा है 45 मिनेट्स हो चुके है देखते है कब तक आए करेंगे 45 विनेट्स एक दो घंटे भी कमी टाये में इतने में तो आजाने चाहिए दो घंटे में भी आजा जाए तो सॉटेड है चालेगा इतना एसी बंद कर जाता हूँ तो गाइज वह यह बैटरी का यह निकाल कर गए है बस इसे चार्ज करेंगे वह चोटी बैटरी लाइद से स्टार्ट नहीं होका है बागी तो सब नॉर्मल है कुछ आसा खास हो नहीं है डाटा वाली आ गए तो स्टार्ट करके देदेंगे पता नहीं कितनी देर में बस हो हो जागा स्टेट हो जागा सी अपन यूट्यूवर्स के साथ दी कुछ नहीं कुछ होता ही रहता है तो भाई टाटा वाले अब फिर से बड़ी बैटरी लाए और बड़ी बैटरी से हम स्टार्ट करने की ट्राय कर रहे और इससे भी स्टार्ट नहीं हो रही है गाड़ी प वालों को भेज हैंगे मज़ए उन्या टाता के टेकनीशन है वह आएंगे मन लेक्तरिशन तेकनीशन वगरा फिर बता चलेगा क्या सी कि अ भी कर राव चैवी अ मिश्ब में बलाव कर रहा इकार चार्ड कर गो करूं करूं नहीं हो रही है कर दी तो गाइस जैसे नहीं टेक्नलोलोजी आरही है वैसे वैसे नहीं प्रॉब्लम्स भी आरही है देखो अब हुआ क्या पेले दो जंपिंग केबल से बैटरी स्टार्ट हो जाती तो गाड़ी एकदम साट हो जाती तो अब क्या सीन है बैटरी को बाहर निकालना पड़ेगा और बैटरी को चार्जिंग पर दे के आना पड़ेगा और चार्जिंग में लग भग 24 गंटे लगते हैं तो मैं तो यह सोच रहो अगर बायचंज कही रोड वगरा के बीच में बंद हो जाए गाड़ी एक बार को तो क्या होगा भाई तो गाईज आप लोगों का क्या आल है इस चीज के लिए अगर रोड पर बायचंज कोई गाड़ी बंद होती है इस टेकनोलोजी के साथ तो भाई उसे 24 गंटे वेट करने पड़ेगा क्या रोड पर ही क्योंकि भाई आटोमेटिक गाड़ी तो आगे पीछे भी नहीं हो सक कि सही होई या नहीं या फिर कोई और प्रॉब्लम तो नहीं थी तो गाईज हरे कृष्णा थेंक यूवर वाचंग सब्सक्राइब कर लेना चो अब इस घंटे बाद मिलते हैं गाईज थेंक यू